नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है महेश और स्वागत है आप सबका एक बार फिर से अपने चैनल Mahi The Techie पर। तो आज बात करने वाले हैं ब्लूटूथ कॉलिंग Smartwatches को लेके, जिनके भी प्राइस रिड्यूस हुए हैं और उनको आप इस सेल में खरीद सकते हैं। प्लस मैंने रैंक भी कर दिया है मेरे हिसाब से कौन सी जो है काफ़ी अच्छी वॉच है और कौन सी आपको लेनी चाहिए, कौन सी नहीं लेनी चाहिए। तो सेलेक्टेड वॉचेस को इस वीडियो में लेकर आए हैं। चैनल पर नए हैं दोस्तों तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना तो यार बिल्कुल भी मत भूलो। Let's start with the video. तो सबसे पहले अंडर 3000 रुपीज़ की बात करते हैं, 3000 से कम में आप कौन सी कॉलिंग वॉच ले सकते हैं। कोई ज़्यादा मज़ेदार वाली चीज़ें नहीं है, लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ। तो नंबर 3 पे मैंने रखा है Zebronics की 7220CH को। ये काफ़ी अच्छी स्मार्ट वॉच लगी मुझे इस प्राइस रेंज के अंदर। इसके अंदर आपको बड़ी स्क्रीन एक तो देखने को मिल जाती है, मेटल बॉडी है, 100 से ज़्यादा वॉच फेस है, S P O two and B P monitor. B P monitor तो Smartwatches में किसी काम का होता नहीं है, एस पी ओ टू पे भी आप भरोसा मत करके चलिएगा। उसके अलावा इसके अंदर अपने फेवरेट कॉन्टैक्ट सेव कर सकते हैं। कैमरा कंट्रोल है, 2 मेन्यू ऑप्शन इसमें हमें देखने को मिल जाते हैं। इसका प्राइस जो है वैसे था थ्री ट्रिपल नाइन के करीब, अभी रिड्यूस होकर थ्री फोर डबल नाइन हो चुका है। तो आप जरूर इस वॉच को भी चेकआउट कर सकते हैं। नंबर 2 पे मैंने रखा है Gionee की GSW8 को। तो इसकी खास बात यह है कि एक तो इसका प्राइस काफ़ी रिड्यूस हो गया, 2699 हो गया। राउंड शेप की वॉच है, 1.28 इंचेस का डिस्प्ले है। तो दोस्तों इस बजट के वॉचेस में जो है आपको कोई खास हाई रेजोल्यूशन डिस्प्ले तक देखने को नहीं मिलने वाला है, सिर्फ एक टाइमिंग्स देती है। तो आप यहाँ डिस्प्ले से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रख के चलें इस बजट रेंज में। नॉर्मल TFT मिलता है, कोई HD कर देता है तो कोई HD IPS कर देता है, बस यही इंप्रूवमेंट देखने को आती है। उसके बाद इसमें फुल मेटल बॉडी है, IP68 watch मिल जाती है। 30 के करीब आप इसमें सॉन्ग्स को भी स्टोर कर सकते हैं, अपने TWS वगैरह को इससे कनेक्ट कर सकते हैं। कैमरा कंट्रोल एरिया देखने को मिल जाता है और लगभग 7 दिन के बैटरी बैकअप यहाँ हमें मिल जाता है। नंबर 1 पे मैंने रखा है Fireboltt Talk को 2499 में। काफी अच्छी परफॉर्मेंस वाली ये वॉच हमको देखने को मिल जाती है। ये भी राउंड शेप की वॉच है, 1.28 इंचेस का इसमें डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाता है, फुल मेटल बॉडी है, बीपी मॉनिटर इसमें भी देखने को मिलता है और SpO2 भी है, तो बीपी की तो वैसी गारंटी की इच्छा ना करें। उसके अलावा इसका बैटरी बैकअप 2 से 3 दिन मिल जाता है अगर आप रेगुलर कॉलिंग यूज़ करते हैं। IPX7 इसकी रेटिंग है, मतलब ये डस्ट वस्ट प्रूफ नहीं है, ये सिर्फ जो है आपकी वाटर प्रूफिंग देखने को मिलेगी इसमें। और आप इसमें फेवरेट कॉन्टैक्ट्स वगैरह भी जो है वॉच के अंदर सेव कर सकते हैं। फिर बात करते हैं अगली कैटेगरी की जो कि है 3 से 4000। तो यहाँ पे अब काफ़ी सारी वॉचेज ने एंट्री कर ली है प्राइस ड्रॉप होने की वजह से। तो नंबर 5 पे मैंने दो Smartwatches को रखा है। एक है Evolves की Nextfit Song S, S मतलब स्क्वायर शेप वाली, और उसके बाद है Pebble की लीप स्मार्ट वॉच। तो अगर Evolves की बात करें इसमें एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, 1000 के सॉन्ग्स आप लगभग उसमें सेव कर सकते हैं। थोड़ा लोगों को इसमें परफॉर्मेंस इशू आ रहा था, मुझे कुछ कमेंट्स में लोगों ने बताया था, इसलिए मुझे इसकी रेटिंग को थोड़ा नीचे करना पड़ा है। उसके अलावा इसमें वही कॉलिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, फेवरेट कॉन्टैक्ट्स आप ऐड कर सकते हैं। स्क्रीन साइज भी इसका छोटा है 1.40, लेकिन मेटल बॉडी के साथ आती है। S P O two, B P, camera control वगैरह सारे फीचर इसमें भी देखने को मिल जाते हैं। IP67 इसकी रेटिंग है। उसके बाद अगर Pebble Leap की बात करें तो मैं उसके डिज़ाइन और लुक से काफ़ी इंप्रेस हुआ था। रग्ड वाली स्मार्ट वॉच है, पहली ऐसी स्मार्ट वॉच है 5000 के अंदर जो रग्ड बॉडी के साथ आती है। हालांकि वो कोई मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड नहीं है, लेकिन लुक्स वगैरह और ड्यूरेबिलिटी उसकी काफ़ी अच्छी लग रही थी।
आउटडोर विजिबिलिटी मुझे उसकी इतनी खास नहीं लगी, लेकिन एच डी डिस्प्ले है two forty into two forty pixel के रेजोल्यूशन के साथ में, राउंड शेप है तो स्क्रीन साइज 1.30 इंचेस हो जाता है। I P sixty eight देखने को मिलता है, ब्रीद मोड है, सिक्सटी प्लस वॉच फेसेस है और टेन स्पोर्ट्स मोड हमें देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद अगर हम नंबर चार की बात करें तो वहाँ पे मैंने रखा है क्रॉस बीट्स की इग्नाइट एस थ्री को वन पॉइंट सेवन जीरो इंचेस में एच डी डिस्प्ले भी ऑफर करती है, मेटल बॉडी है, तीन सौ एम एच बैटरी है, लगभग तीन दिन के करीब चल जाती है, साढ़े चार सौ निट्स ब्राइटनेस है, B P S P O two का सपोर्ट यहाँ पे भी हमें देखने को मिलता है। तो ये भी ठीक वॉच है लेने के लिए। पहले फोर फोर नाइन नाइन की आती थी और अब थ्री फाइव डबल नाइन में आने लग गई है। उसके बाद मैंने नंबर थ्री पे रखा है अपनी personal favourite watch round shape वाली, मैंने काफ़ी यूज़ करी है, AQFit W9। तो ये राउंड शेप में पहली वॉच आई थी आई थिंक कॉलिंग के लेके। इसके अंदर भी आपको same one point three three inches का डिस्प्ले देखने को मिलता है, स्ट्रॉन्ग मेटल बॉडी ऑफर करती है, दो सौ अस्सी एम एच बैटरी है, तीन से चार दिन इसका बैटरी बैकअप चल जाता है और कॉलिंग वॉचेस के हिसाब से इसकी बैटरी काफ़ी अच्छी है। प्लस जो मैंने इसको काफ़ी यूज़ किया है तो इसका जो कॉलिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है कि लाउड स्पीकर की भी आवाज़ तेज है और कनेक्टिविटी इशू भी इसमें नहीं होते हैं। इसका प्राइस भी कोई ज़्यादा रिड्यूस नहीं हुआ है। AQFit की वॉचेस का आप देखेंगे ज़्यादा रिड्यूस नहीं करते क्योंकि पहले ही वो जेन्युइन प्राइस लेके चलते हैं। तो फोर टू डबल नाइन में मिलती थी, थ्री फाइव डबल नाइन इसका प्राइस हमें देखने को मिलता है। फिर अगर नंबर दो की बात करें तो मैक्सिमा की Maxima Max Pro X six smart watch को मैंने रखा है, सही बोल दिया नाम एक बार में आज तो। वन पॉइंट सेवन जीरो इंचज़ का एच डी डिस्प्ले इसमें भी हमें देखने को मिल जाता है। इसकी खास बात है कि इसके लाउड स्पीकर की आवाज़ काफ़ी तेज़ है तो आप आउटडोर में भी इसको थोड़ा अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। साथ के साथ इसके अंदर ड्यूअल मेन्यू स्टाइल ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। चार सौ निट्स ब्राइटनेस है, मेटल बॉडी है, एस पी ओ टू का सपोर्ट यहाँ देखने को मिल जाता है, ड्यूअल मेन्यू ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। तो ये भी काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वॉच है। फिर नंबर एक पे मैंने रखा है दो मिलती जुलती स्मार्ट वॉच को। एक पहले लॉन्च हुई थी फायरबोल्ट बीस्ट प्रो जो कि मैं काफ़ी रिकमेंड करता हूँ, और फिर थी Pebble Cosmos Pro जो कि अभी लेटेस्ट ही लॉन्च हुई है। तो इन दोनों के अंदर आपको इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगी। हालांकि बीस्ट प्रो ने पाँच सौ बारह एम बी लिखे, लेकिन गाने यही पच्चीस तीस ही स्टोर होते हैं उसमें। कॉस्मोस प्रो के अंदर one twenty eight M B specify किया गया है। दोनों के अंदर ही वॉइस रिकॉर्डर है, क्लैरिटी लेकिन बीस्ट प्रो की ज़्यादा अच्छी है वॉइस रिकॉर्डिंग की। दोनों के अंदर ही आपको ड्यूअल मेन्यू ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। दोनों के अंदर ही आपको वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों का स्क्रीन साइज भी लगभग सेम है, मेटल बॉडी भी है और डिज़ाइन भी जो इनका है लगभग लगभग सेम ही है। फीमेल साइकिल ट्रैकर का सपोर्ट दोनों में देखने को मिलता है और आई पी सिक्सटी सेवन है। बीस्ट प्रो का प्राइस अभी फोर ट्रिपल नाइन से रिड्यूस होकर थ्री ट्रिपल नाइन हो गया और कॉस्मोस प्रो का three one double nine. Cosmos Pro के हार्ट रेट मॉनिटर में भी इश्यूज हैं उसकी एक्यूरेसी में, तो मैं यही रिकमेंड करूंगा थोड़े से पैसे ज़्यादा लगा के आप बीस्ट प्रो लें और एक कंप्लीट स्मार्ट वॉच वो जो है पूरा पैकेज जो है ऑफर करती है आपको, कनेक्ट भी कर सकते हैं आप अपने टी डब्ल्यू एस को, डायरेक्ट सॉन्ग सुन सकते हैं। तो थ्री ट्रिपल नाइन में बीस्ट प्रो जो है ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है बिकॉज ऑफ इट्स एक्यूरेसी. उसके बाद चार से पाँच हज़ार की बात करें तो मैंने ज़्यादा वॉचेस नहीं ढूंढी, उसके अंदर एक ही रिकमेंड करूंगा फायरबोल्ट की ऑलमाइटी स्मार्ट वॉच, क्योंकि ये कॉलिंग के साथ साथ आपको AMOLED display plus always on display offer करती है, तो ये काफ़ी ज़बरदस्त वॉच हो जाती है। सेंसर्स की एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है, मेरे चैनल पर आप इसके वीडियो देख सकते हैं।
और पूरी की पूरी प्रीमियम लुक के साथ स्मार्ट वॉच है, काफ़ी शाइनी बॉडी है इसकी, मेटल बॉडी, एक कंप्लीट स्मार्ट वॉच मैं इसको कहना चाहूँगा। तो आपके पास अगर 5000 तक का बजट है, कॉलिंग वाली वॉच लेना चाहते हैं तो साथ में एमोलेड का भी मज़ा उठाइए और ऑलमाइटी की तरफ जाइए। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपका वीडियो पसंद आया होगा। और लास्ट में एक ही रिक्वेस्ट है, जो भी शॉपिंग करें हमारे एफिलिएट अकाउंट के लिंक से ही शॉपिंग करें। थोड़ा बहुत पैसा यार हमारे पास आएगा, उसी पैसे से आपके लिए और वॉचेस खरीद के वीडियो बनाएंगे, क्योंकि अभी लिमिटेड इनकम है तो हम ज़्यादा खरीदारी कर नहीं सकते। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में नया रिव्यू नया कंपेरिजन लेके, तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। Bye bye.